हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मेरे चैनल RUHI EDUCATOR पे आप लोगों का बहुत बहुत welcome है फ्रेंड। और आज मैं आप लोगों के लिए कुछ एक्सक्लूसिव फीचर्स लाई हूँ डिफरेंट डिफरेंट फाइलम्स के। तो आज मैं दो तीन फाइलम्स के कुछ फीचर्स कवर करूँगी। ओके, तो ये क्योंकि एग्ज़ाम में बहुत पूछे जाते हैं और हर एग्ज़ाम में ये पूछे ही जाते हैं, इनके दो तीन चार क्वेश्चन आते ही आते हैं। UP TGT PGT में तो बहुत आते हैं और बाकी आपका जो KVS का एग्ज़ाम है, नवोदय के एग्ज़ाम है, मतलब हर एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो नीट हो, CUET हो, कोई भी एग्ज़ाम हो। तो आप इसको जो भी आज मैं बता रही हूँ बहुत ध्यान से देखिएगा। ओके, तो देखिए जो मेरा चैनल है उसके बारे में आप लोग को पता है फ्रेंड, और इस चैनल को आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, जिस मुझे मोटिवेशन मिले उससे और मैं अच्छी तरीके से आप लोगों को और कंटेंट दे पाऊँ। और कंटेंट का तो मैं हमेशा कहती हूँ कि मेरे चैनल पर आपको कंटेंट बहुत अच्छा मिलेगा। मेरा जो प्रतियोगिता पेज है उसे फॉलो करिए, सिर्फ कंपटीशन के जो भी आपके क्वेश्चन पेपर्स हैं और बहुत ही अच्छा अच्छा कंटेंट मैंने वहाँ पर डाला हुआ है। और यहाँ पे फ्रेंड देखिए अब मैं स्टार्ट कर देती हूँ। देखिए जो यहाँ पे phylum है आज ये क्या है, phylum पोरीफायरा, पोरीफेरा है। और phylum पोरीफेरा आपको पता है कि इसमें स्पॉन्जेस आते हैं और ये स्पॉन्जेस जो होते हैं वो पोर बेरिंग एनिमल्स होते हैं, यानी कि जितने भी एनिमल्स होते हैं इस phylum के सब में आपको छेद या पोर दिखाई देगा। ओके, इसके बारे में आप लोगों को पता है। और लेकिन इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको हम लोग देख लेते हैं जो एग्जाम में आते रहते हैं। और इसके बाद मैं जल्दी ही जो KVS का क्वेश्चन पेपर है वो अपलोड करूँगी। ओके, तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। ये जो सबसे पहले जिनके मेंबर्स होते हैं इनको स्पॉन्जेस कहते हैं और ये बाइसेक्सुअल एनिमल्स होते हैं। और इनका जो सेलुलर जो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है ये बहुत सिंपल होता है, सिर्फ सेलुलर होता है। और ये एक्वाटिक होते हैं, मोस्टली इसमें मराइन होते हैं और रेयरली ही फ्रेश वाटर होते हैं। तो phylum, कोई भी phylum दे दिया जाता है उसके ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं कि इनके जो एनिमल्स हैं ये मरीन होते हैं या एक्वाटिक, ये जो है फ्रेश वाटर होते हैं या दोनों होते हैं, ऐसा भी क्वेश्चन आता है। अब देखिए ये सोसाइल हैं, कॉलोनियल होते हैं, ओके, और ये सॉलिटरी रहते हैं, यानी कि ये अकेले ही मोस्टली रहते हैं, ग्रुप में नहीं रहते हैं, तो सॉलिटरी रहते हैं। ये डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। ओके, और यहाँ पे डिप्लोब्लास्टिक मतलब जो जर्म लेयर है इसकी बात की जा रही है। एंड जो एसिमेट्रिकल होते हैं, यानी कि इनको सिमेट्री नहीं होती है, लेकिन कुछ जो होते हैं वो रेडियल होते हैं। और इनमें जो वाटर होता है वो एक माइन्यूट जो पोर्स होते हैं जिनको ऑस्टिया कहते हैं वहाँ से एंटर करता है। ओके, और देखिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो इसमें कैनाल सिस्टम होते हैं उस पर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो लेकिन बेसिक जो है ये आपका जो है वो क्लियर होना चाहिए। तो जैसे कि इसमें पोर्स या ऑस्टिया से जो है ये वाटर अंदर की तरफ जाएगा, पूरी बॉडी में एंटर करेगा और फिर यहाँ पर सेंट्रल कैविटी में पहुँचता है। सेंट्रल कैविटी जो होती है इसको स्पॉन्जोसील बोलते हैं, क्योंकि स्पंज की है तो इससे आप लोग रिलेट कर सकते हैं कि स्पॉन्जोसील है।
और यहाँ से फिर ये एक पोर के थ्रू बाहर जाते हैं, जो वाटर करंट है वो बाहर निकल जाती है और जो बाहर निकलती है इसको कहते हैं ऑस्कुलम, यानी ऑस्कुलम के से ही ये बाहर जाती है। और ये कॉलर सेल्स इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट सेल्स हैं जो एग्जाम में पूछी जाती हैं, इन्हें कोएनोसाइट्स कहते हैं। और ये स्पॉन्जोसील को लाइन करती हैं, यानी कि इनकी जो लाइनिंग होती है स्पॉन्जोसील की वो कोएनोसाइट्स की होती है। ओके, और पूरी कैनाल को भी ये लाइन करती है। अब यहाँ पे देखिए जो स्पॉन्जेस होते हैं इसमें वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है जिसे कैनाल सिस्टम कहते हैं। थ्री टाइप का कैनाल सिस्टम होता है, इंपॉर्टेंट है यहाँ पे एस्कॉन, साइकॉन और ल्यूकॉन। ओके, अब यहाँ पे देख लेते हैं जो डाइजेशन होता है वो इंट्रासेलुलर होता है, रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन जो है ये डिफ्यूजन के थ्रू ही होता है। ओके, और प्लाज्मा मेम्ब्रेन से ये डिफ्यूजन हो जाएगा। नाउ अब यहाँ पे देखिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो उनका स्केलेटन होता है वो कैलकेरियस होता है या फिर सिलिका के स्पिक्यूल्स होते हैं या फिर स्पॉन्जिन फाइबर्स होते हैं। तो इसमें ध्यान देना कैलकेरियस यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट का बना होगा, सिलिका सिलिशियस स्पिक्यूल होगी और स्पॉन्जिन फाइबर। अब ये जो एनिमल है इनका जो रिप्रोडक्शन होता है वो एसेक्सुअली होता है बडिंग के द्वारा या फिर जेम्यूल। जेम्यूल जो है वो स्पॉन्जेस में आपको मिलते हैं, तो इसलिए आपको याद रखना होगा जेम्यूल जो है जो रिप्रोडक्शन होता है वो स्पॉन्जेस में होता है। नाउ ये जो है गैमीट का फॉर्मेशन भी होता है अगर ये सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं, और इनमें जो फर्टिलाइजेशन होता है वो इंटरनल होता है और डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है, यानी कि इसमें एक लार्वल स्टेज भी पाई जाएगी। डायरेक्ट में कोई लार्वल स्टेज नहीं होती है, तो इनडायरेक्ट है, लार्वल स्टेज भी पाई जाती है। और यहाँ पे ये जो मॉर्फोलॉजिकली इनके एडल्ट फॉर्म से अलग होती है, डिस्टिंक्ट आप उसको कर सकते हैं। इनकी जो क्लासेस हैं उसका एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। कैलकेरिया है, इसका एग्जाम्पल ल्यूकोसोलिनिया है और साइकॉन है। हेक्साक्टिनिलीडा है, इसका एग्जाम्पल यूप्लैक्टेला है। यूप्लैक्टेला को the Venus flower basket भी कहा जाता है। एग्जाम में आपको आ, ऐसे पूछ लिया जाएगा the Venus flower basket, और आपको बताना होगा कि किसे कहते हैं। चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, या तो फिर आपको यूप्लैक्टेला दिया जाएगा, उसमें चार ऑप्शन होंगे तो उसमें आपको the Venus flower basket match करनी होगी। ओके, और इसमें जो है इनके एग्जाम्पल बहुत अच्छे, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इसका अक्सर ही एग्जाम में पूछा जाता है। तो यहाँ पे देखिए जो ग्लास रोप स्पॉन्ज है, ओके, उसको हाइलोनीमा कहते हैं। तो ग्लास रोप स्पॉन्ज को आप हाइलोनीमा जो है इसको आप देख सकते हैं यहाँ पे। ओके, ये देखिए हाइलोनीमा। एंड इसमें उसके बाद जो आपकी क्लास आती है थर्ड क्लास, वो डेस्मोस्पॉन्जी आती है। इसमें you spongy है जिसे बाथ स्पॉन्ज कहते हैं, और क्लियोना ये बोरिंग स्पॉन्ज है। ओके, एंड बोर करता रहता है ये, आई I mean ये छेद करता है, बोरिंग है ये। और स्पॉन्जिला इसका एग्जाम्पल है। Now fresh water sponge होती है स्पॉन्जिला, ये भी एग्जाम में पूछा चुका है कि फ्रेश वाटर स्पॉन्ज कौन सी है, उसके एग्जाम्पल बताइए। ओके, क्योंकि इसमें मोस्टली तो मरीन फॉर्म में होती हैं। नाउ अब जो नेक्स्ट है वो देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए फाइलम निडेरिया यहाँ पे थोड़ा स्टार्ट हो गया है। तो फाइलम निडेरिया में जिसको कि जो है सिलेंट्रेटा भी कहा जाता है, इसमें टिश्यू ग्रेड आ गया। ओके, देखिए स्पॉन्जेस में सेल था, सेलुलर ग्रेड था, अब यहाँ पे थोड़ा अपग्रेड हो गया और यहाँ पे अब टिश्यू बनने गए। ओके, तो टिश्यू ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, सिमेट्री रेडियल होगी, ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान होता है और डिप्लोब्लास्टिक होते हैं और ए सीलोमेट होते हैं, इनमें कोई सीलोम नहीं होती है।
नाउ अब यहाँ पे देखिए जो मोस्टली मरीन होते हैं, लेकिन कुछ फ्रेश वाटर में भी रहते हैं, सॉलिटरी या फिर कॉलोनियल भी हो सकते हैं, सेडेंट्री यानी कि एक जगह पे रहने वाले भी हो सकते हैं और फ्री स्विमिंग भी हो सकते हैं। नाउ इनका इंपॉर्टेंट जो फीचर है वो क्या है, नीडोब्लास्ट है, इसमें स्टिंगिंग कैप्सूल्स होती हैं, निमेटोसिस प्रेजेंट होती हैं टेंटिकल्स पे, ओके। और इनका जो टेंटिकल होता है ये इनके बॉडी पे प्रेजेंट होता है। नाउ जो, जो नीडोब्लास्ट होती हैं वो इनकरेज के लिए और डिफेंस के लिए और कुछ कुछ जो है वो कैप मोस्टली मतलब कैप्चर जो होता है प्रे का वो इसके द्वारा किया जाता है, ओके। तो नीडोब्लास्ट का ये काम आपको समझ में आ गया होगा। नाउ यहाँ पे जो सेंट्रल कैविटी होती है इनकी गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी होती है, इसमें एक ही ओपनिंग पाई जाती है, इसको हाइपोस्टोम कहते हैं। और इनमें डाइजेशन एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रासेलुलर दोनों होता है। स्टेटोसिस्ट वेरी इंपॉर्टेंट है, स्टेटोसिस्ट इनमें सेंस ऑर्गन होता है और ये बैलेंसिंग के लिए काम किया जाता है और फर्स्ट टाइम निडेरिया में ये पाया गया। इसका जो है एग्जाम्पल दे करके पूछ लिया जाता है फ्रेंड कि स्टेटोसिस्ट का क्या फंक्शन है, क्या वर्क है, किस PHYLUM में पाया जाता है, तो आपको इसमें ये याद रखना होगा। Now next देख लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे जो है ये है कि इनमें जो रिप्रोडक्शन होता है वो एसेक्सुअल होता है, बडिंग के द्वारा, सेक्सुअल मेथड भी यूज़ होते हैं, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट भी हो सकता है। नाउ जो ओबेलिया है या प्लानुला लार्वा है, ओके, वो प्रेजेंट होता है ओबेलिया में, और ऑरेलिया में प्लान्यूला, स्काइफिस्टोमा और इफायरा लार्वा पाए जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे ओबेलिया का लार्वा जो होता है प्लेन्यूला होता है, इनके लार्वा भी पूछे जाते हैं। तो प्लान्यूला लार्वा ओबेलिया में पाया जाता है और ऑरेलिया में तीन लार्वा के नेम बताए मैंने, planula, Scyphistoma and Ephyra larva. Now ये जो एनिमल होते हैं इनमें जो है टू फॉर्म्स होते हैं, दो बेसिक बॉडी फॉर्म्स होते हैं, इसको पॉलिप कहते हैं और मेडूसा कहते हैं। पॉलिप जो होती है वो सेसाइल होती है, सिलेंड्रिकल फॉर्म होता है, जैसे जो हाइड्रा है वो और एडम्सिया है ये पॉलिप है। लेकिन जो मेड्यूसा है वो अम्ब्रेला की तरह होता है, छाते की तरह होता है और ये फ्री स्विमिंग पाया जाता है और ऑरेलिया जेलीफिश का बेस्ट एग्जाम्पल है। नाउ अब कुछ जो निडेरियंस होते हैं जैसे कि ओबेलिया, ये दोनों ही फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, ओके, और इनमें अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाई जाती है जिसको मेटाजेनेसिस कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पूछा जाता है, ओके, और ये मैंने अपने एक लेक्चर में बताया भी हुआ है, तो वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। नाउ जो पॉलिप होता है वो मेड्यूसी को प्रोड्यूस करता है लेकिन एसेक्सुअली प्रोड्यूस करता है, ओके, और जब मेड्यूसी होती है वो पॉलिप को सेक्सुअली बनाती है, ओके। तो एसेक्सुअल और सेक्सुअल वाला पॉइंट भी ध्यान रखना है कि सेक्सुअल से क्या बन रहा है और एसेक्सुअल से क्या बन रहा है। अब यहाँ पे अगेन थ्री क्लासेस हैं। देखिए हाइड्रोजोआ में हाइड्रा आएगा जैसे नाम बता रहा है, ओबेलिया जिसको कि सीफर कहते हैं, स्काइफोजोआ में ऑरेलिया जेलीफिश आती है और एंथोजोआ में आपके एडम्सिया या सी एनिमन आते हैं। Now next class start कर देते हैं। नेक्स्ट क्लास यहाँ पे PHYLUM टेनी, नेक्स्ट PHYLUM जो है यहाँ पे वो टीनोफोरा है। तो देखिए जो टीनोफोरा है ये कॉम जेलीज होती हैं। टीनोफोर्स को कॉमनली क्या कहा जाता है, सी वॉलनट या फिर कॉम जेलीज कहा जाता है। और ये एक्सक्लूसिवली मराइन होते हैं, इसमें फ्रेश वाटर नहीं में नहीं पाए जाते हैं ये।
सिमेट्री इनकी रेडियल होती है, डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन होता है और इनमें एक सिलिएटेड कॉम प्लेट्स होती हैं जो कि लोकोमोशन में हेल्प करती हैं। अगर कॉम प्लेट का फंक्शन आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में तो उसमें लोकोमोशन का ऑप्शन आपको टिक करना होगा, ओके, क्योंकि जो कॉम प्लेट्स होती हैं वो लोकोमोशन में हेल्प करती हैं। इनके ऑर्गन के फंक्शंस भी पूछे जाते हैं। देखिए अब कोलोब्लास्ट है जिसको लासो सेल्स कहते हैं और ये स्पेशली एडहेसिव सेल्स होती हैं, चिपकने वाली सेल्स होती हैं, ये प्रेजेंट होती हैं इनमें और ये फूड के कैप्चर करने में हेल्प करती हैं। निमेटोसिस्ट्स इसमें एब्सेंट होती हैं और सिर्फ you यूक्लोरा रूब्रा में होता है। देखिए एक्सेप्शन भी याद करिएगा क्योंकि एक्सेप्शन भी पूछे जाते हैं। नाउ आपको तैयारी तो पूरी ही अच्छी तरीके से करनी है। तो देखिए डाइजेशन इसमें एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रा सेलुलर दोनों ही तरीके से हो जाता है। अच्छा, बायोल्यूमिनेसेंस होता है, इसमें एक प्रॉपर्टी होती है। ये क्या करते हैं, ये लाइट को एमिट करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि बायोल्यूमिनेसेंस इसमें से किस PHYLUM का फीचर है, कॉम जेलीज का फीचर है। ये बायोल्यूमिनेसेंस का शो प्रॉपर्टी शो करते हैं इनके लिविंग ऑर्गेनिज्म और जो है ये लाइट को एमिट करते हैं, लाइट को निकालते हैं, यानी कि अगर ये आपको कहीं दिखेंगे तो ऐसा लगेगा लाइट्स जल रही हैं। सेक्सेस सेपरेट नहीं होते हैं, इनमें जो रिप्रोडक्शन होता है वो सिर्फ सेक्सुअल मीन्स से होता है, only sexual means, okay. Fertilization external होता है और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। नाउ दो क्लास होती है, टेंटिकुलेटा, इसमें टेंटिकल्स होते हैं और ये हार्मीफोरा है, और न्यूडा होती है जो इसमें टेंटिकल्स नहीं होते हैं और इसमें बेरियो है जिसको कि सी वॉलनट कहते हैं। नाउ यहाँ पे प्लूरोब्रैकिया भी है जिसको सी गूसबेरी भी कहा जाता है, सी गूसबेरी है और आपको मैचिंग करानी पड़ेगी कि इसमें कि, किस नाम से मैचिंग होगी, इसकी प्लूरोब्रैकिया से मैचिंग होगी, टीनोप्लाना। Now next यहाँ पर आ जाता है PHYLUM Platyhelminthes. PHYLUM Platyhelminthes जो है ये फ्लैट वर्म्स होते हैं, ओके। प्लेटी हेलमिन्थीज क्या होते हैं, फ्लैट वर्म्स होते हैं, ये डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको बताती हूँ कि ये डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होते हैं और फ्लैट वर्म्स कहे जाते हैं। इनका जो है स्पेशलाइज्ड फ्लेम सेल ये एग्जाम में पूछा जाता है। इसका काम क्या होता है, ये एक्सक्रीशन के लिए यूज़ होती है और ऑस्मो रेगुलेशन के लिए भी यूज़ होती है, ये ध्यान में रखिएगा, दोनों काम है इसका। Now symmetry इसकी क्या होती है, बायलेटरल सिमेट्री होती है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, एसिलोमेट होता है, सीलोम नहीं होती है और ऑर्गन सिस्टम लेवल होता है, ओके। Now यहाँ पे देखिए मोस्टली इसमें एंडोपैरासाइट्स होते हैं एनिमल के, ओके, एंडोपैरासाइट्स होते हैं एनिमल के। और जो इनका, जो इनका नर्वस सिस्टम होता है वो सीढ़ियों की तरह लैडर लाइक होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। सेक्सेस सेपरेट नहीं होते हैं, क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है, ओके। जो टेप वर्म होता है इसका एग्जाम्पल है, सेल्फ फर्टिलाइजेशन इसमें होता है और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन के द्वारा होता है और डेवलपमेंट इसमें इसके बहुत सारी लार्वल स्टेजेस आती हैं, ओके। तो ये तो आप इसके लाइफ साइकिल में पढ़ेंगे। नाउ अब यहाँ पे देखिए थ्री क्लासेस में इसको डिवाइड किया गया है, टर्बिलेरिया जिसमें ड्यूजेसिया आता है, प्लेनेरिया।
ओके, और ट्रिमेटोडा है, ट्रिमेटोडा फैसियोला है लिवर फ्लूक, क्योंकि इनकी क्लासेस पूछी जाती हैं, एग्जाम्पल दे दिए जाएंगे इनके ऑर्गेनिज्म के, जैसे कि फैसी-, फैसियोला का एग्जाम्पल दिया जाएगा, इसमें आपको क्लासेस बतानी होंगी, तो आपको एक ऑप्शन चूज़ करना रहेगा। नाउ सिस्टोसोमा जो है ये ब्लड फ्लूक होता है, और इसके बाद सेस्टोडा है, ये टीनिया सोलियम इसका एग्जाम्पल, जिसको कि पोर्क टेपवर्म कहते हैं। और इकाइनोकॉकस जो है डॉग टेपवर्म होता है, ये स्मॉलेस्ट होता है, इसको एग्जाम में पूछा जा चुका है कि स्मॉलेस्ट कौन सा होता है। ओके, नाउ अब जो पेक्यूलियर फीचर हैं इसके वो देख लेते हैं। ये पैरासाइटिक प्लेटीहेलमिन्थीस हैं और इनमें जो है इनकी जो बॉडी कवरिंग होती है वो ऐसी होती है कि जो होस्ट सेल का जिस, जिस पे ये लगे होते हैं, जिस पे चिपके होते हैं, जिस जहाँ से इनको अपना, अ, पोषण मिल रहा होता है, तो उसकी जो बॉडी के जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के जो एंजाइम्स होते हैं उसके लिए इनकी जो बॉडी होती है पूरी रेजिस्टेंट हो जाती होती है, उसका असर नहीं होता है। ओके, और ये एंटीटॉक्सिन्स भी होते हैं इसमें, और एडेसिव ऑर्गन जैसे कि सकर्स होते हैं फ्लूक्स में, और हुक और सकर्स होते हैं टेप वर्म्स में, ये प्रेजेंट होते हैं। और एक फर्म ग्रिप होती है ऑन the host body पे, ये जो चिपक जाते हैं उस ग्रिप के द्वारा। लोकोमोटरी ऑर्गन और सेंस ऑर्गन एब्सेंट होते हैं। डाइजेस्टिव जो ऑर्गन है टेपवर्म का वो टेपवर्म में एब्सेंट होता है। एग्जाम में पूछा जा चुका है कि इनमें से किसमें डाइजेस्टिव ऑर्गन नहीं होता, तो टेपवर्म में नहीं होता है। ये जो है डाइजेस्टेड या फिर सेमी डाइजेस्टेड फूड लेते हैं जिस भी एनिमल की बॉडी में ये हो-, रहते हैं, मतलब कि जिसको भी अपना होस्ट बनाते हैं उससे अपना खाना लेते रहते हैं। ओके, और ये जो है बॉडी सरफेस से इनकी एब्जॉर्ब होता रहता है। Now reproductive system जो होता है बेस्ट डेवलपमेंट होता है पैरासाइटिक प्लेटफॉर्म में। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, आप अब जो PHYLUM ASCHELMINTHES है उसके बारे में देख लेते हैं। इनको मोस्टली राउंड वर्म कहा जाता है, और ये जो होते हैं पिन वर्म्स या राउंड वर्म्स अक्सर ही जो छोटे बच्चे होते हैं और वो, उम, गंदी तरीके से अगर खाना खा लेते हैं या मिट्टी में खेलते हैं, हाथ में धुलते हैं, मुंह में डाल लेते हैं, तो क्या होता है पिन वर्म्स उनके आ जाते हैं, जिसको कि सीट वर्म भी कहते हैं, टॉयलेट सीट पे, यानी कि उनको जब उनकी पॉटी आती है तो उसके साथ वो वर्म्स भी निकलते हैं। तो अक्सर ही छोटे बच्चों में होते हैं जो गाँव वाँव के एनवायरनमेंट में रहते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए, अ, ये फ्री लिविंग होती है, पैरासाइटिक होता है प्लांट्स में और एनिमल्स में। और ये जो organ system level of body organisation होता है, इसमें बायलेटरल सिमेट्री होती है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, स्यूडोसिलोमेट एनिमल होता है। Now next मैं यहाँ पे बता देती हूँ, इनमें जो सेंस ऑर्गन होता है ये क्या होता है, पैपिला होता है, टैक्टाइल होता है, एम्फिड्स होते हैं जो केमोरिसेप्टर्स होते हैं, फैजमर्स होते हैं जो ग्लैंडुलो सेंसली नेचर होते हैं। ओके, एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट होती है और वेल डेवलप्ड होती है। ओके, फैरिंग्स भी इसमें पाया जाता है। अब यहाँ पे देखिए एस्केरिस में एच शेप की एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है और रेनेट सेल प्रेजेंट होते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, एस्केरिस में एच शेप का एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है और रेनेट सेल्स प्रेजेंट होती है। मैं इसको रिपीट कर रही हूँ, आपको बिल्कुल याद रखना है। Now sexual dimorphism present होती है, फीमेल्स जो है वो ऑफन लॉन्गर होती हैं मेल से, ये भी पूछा जा चुका है एग्जाम में। ओके, और यहाँ पे आप जो पिक्चर देख रहे हैं एस्केरिस में मेल और फीमेल में, इसके बारे में पूछा जा चुका है कि मेल में कौन सा ऑर्गन होता है, फीमेल में नहीं होता है।
तो यहाँ पे देखिए एस्केरिस राउंड वर्म होता है, वुकेरिया ब्रेनक्रफ्टाई ये फाइलेरियल वर्म है, एंकाइलोस्टोमा हुक वर्म है, निमेटोड को फर्दर डिवाइड किया गया है ए फैस्मिडिया में जिसमें ट्रिकिनेला आता है, ट्रिकेरिस आता है, और फैस्मिडिया में जिसमें एस्केरिस आता है। नाउ अब यहाँ पे मेल और फीमेल के बीच में मैं डिफरेंस बता देती हूँ, then उसके बाद मैं phylum एनालिडा स्टार्ट करूँगी। ओके, तो यहाँ पे देखिए जो डिफरेंस है मेल और फीमेल में, इसको देख लेते हैं। अब ये मेल एस्केरिस और फीमेल एस्केरिस का डिफरेंस है, मेल है ये फीमेल है। देखिए जो मेल होता है स्मॉलर होता है फीमेल से, ओके, और इसका जो पोस्टीरियर एंड होता है ये कर्व्ड होता है। यहाँ पे देखिए ये आपको दिख रहा है, ओके, ये कर्व्ड होता है ना। और जो क्लोका होता है वो receiving for receiving anus, anus को रिसीव करने के लिए होता है, एंड जेनाइटल ओपनिंग प्रेजेंट होती है, और जो क्लोका होता है वो क्लोकल अपर्चर के बाहर खुलता है ना। उसमें टू इक्वल काइटिनस स्पिक्यूल्स होती हैं। ये एग्जाम में पूछा गया था, टीजीटी पीजीटी में पूछा जा चुका है ये कि इसमें मेल में क्या स्ट्रक्चर होता है। तो इसमें काइटिनस स्पिक्यूल्स होती हैं, पीनियल सीटी होती हैं, और ये क्लोकल अपर्चर से बाहर निकली होती हैं। देखिए यहाँ पे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं। फीमेल जो होती है वो लार्ज होती है, पोस्टीरियर एंड इसका स्ट्रेट होता है, ये फीमेल है। एनस के बाद देखिए फिर स्ट्रेट में पॉइंटेड है थोड़ा, और यहाँ पे ये सेपरेट एनस होता है और जेनाइटल अपर्चर दोनों ही सेपरेट होते हैं, क्लोका प्रेजेंट नहीं होता है, स्पिक्यूल्स भी एब्सेंट होती हैं। तो ये आपको याद रखना है जो भी आज मैंने बताया है। ओके, तो चलिए फ्रेंड, तब तक के लिए जितने भी लोग मेरे चैनल पर हैं, बने हुए हैं, जो सब्सक्राइब करते हैं, जो देख रहे हैं, उनको मेरा बहुत बहुत thank you है, और ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिएगा। Thank you so.